होगा तो मैं इधर से निकलूँ, ये अच्छा लगता है, टहलते टहलते जाओ। और चलो, मेरे में नहीं आ रहा अभी। नमस्कार बच्चों, जय हिंद। Target Defence Academy का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। जल्दी से लाइव आ जाइए। आपकी GAT पूरा फुल पेपर कंप्लीट, जैसे आपके NDA में आता है, इंग्लिश की क्लास आपकी हो गई है और ये भी क्लास आपकी जो है <clears throat> जितने सारे क्वेश्चंस हैं वो सारे सारे क्वेश्चंस आपको बेटा करवाए जाएंगे। तो जल्दी से आ जाइए भाई सभी लोग जी। खाना पीना खा लिया होगा आप सभी लोगों ने, है ना, खा पी लिया होगा। इंग्लिश आपको पढ़ के भूख लग जाती है, है ना। तो जल्दी से आ जाइए बेटा, इनिशिएट करते हैं, जल्दी से आ जाइए और क्लास आपकी बिल्कुल रेडी है बेटा, ठीक है जी। चलिए देखिए, GAT पेपर जो होता है इंग्लिश में 50 क्वेश्चन आपके आते हैं, 100 क्वेश्चन, उसके बाद जितने भी GS, history, geography, polity, economics, science के क्वेश्चंस, इन सारे क्वेश्चंस को लेकर के आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं बेटा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है इंग्लिश का। अगर आप पोर्शन, अगर आप 35 क्वेश्चन तक अगर आप सॉल्व कर लेते हो तो फिर क्या है, उसमें इजीली आपका सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन GAT भी उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपको मैक्सिमम कम से कम 60 प्लस पहुंचने होते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप 60 प्लस क्वेश्चंस पहुंच जाएंगे इस बार इसमें GAT को सॉल्व करके, ठीक है। तो अभी बहुत सारे बच्चे लाइव आए नहीं भैया, जल्दी से लाइव आओ सब लोग, जय हिंद लिख के भेजो मुझे, उसके बाद हम क्लास स्टार्ट करते हैं, ठीक है बच्चे। जल्दी से जय हिंद सभी लोग लिख के भेजिए मुझे भाई, फटाफट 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 सभी लोग लिख के भेजिए जय हिंद जी। राजपूत मुकेश जी प्रणाम भैया, खुश रहो, है ना। जितने लोग हैं सभी लोग आइए भाई। चलिए देखिए, मेरे पीछे कुछ लिखा हुआ होगा, आपको लिखा होगा परिंदों को मंजिल मिलेगी, है ना, परिंदों को मंजिल मिलेगी, ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं। चलिए ठीक है, है ना। मैं सोच रहा हूं थोड़ा सीरियस बोलूं, लेकिन हरकतें हमारी नहीं है। परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं। आपने देखा होगा अक्सर वो लोग खामोश रहते हैं जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। अपना हुनर, अपना जो टैलेंट है वो NDA एग्जामिनेशन में लगाइए इस बार और क्वालिफाई आपको जरूर करना है। मेहनत करेंगे तो सारे पेपर आपके क्वालिफाई हो जाएंगे। सचिन यादव जय हिंद, सभी को जय हिंद बेटा जी। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं भाई, रेडी हो सभी लोग ना करने के लिए? चलिए पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है भैया, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रहों में से आकार में सबसे बड़ा है। चलिए हमने ये क्वेश्चन कुछ इसके करवाए थे, जल्दी से आप मुझे इसका रिप्लाई करिए और बताइए मुझे आंसर कि क्या होगा, इनमें से कौन सा ग्रह जो है वो आकार में सबसे बड़ा है। पृथ्वी है, वेनस है, मार्स है या फिर मरकरी है। आंसर क्या होगा इसका? जल्दी सभी लोग comment करके आंसर बताइए। एक बार जल्दी से शेयर करिए वीडियो को, लाइक करिए, अपने आसपास जितने लोग हैं उन सभी को बुला के लेके आइए और NDA फाइनल हिट इस बार करना है। तो जल्दी से आंसर आप सभी लोगों के आ रहे हैं, बिल्कुल सी आंसर यहां से देखिए मंगल दिया हुआ है किसी ने, गलत आंसर है।
फर्स्ट का ए, पृथ्वी आंसर यहां से सही होगा। क्या होगा भाई? पृथ्वी आंसर यहां सही होगा। मंगल जो होता है इसको कहते हैं लाल ग्रह भी कहते हैं इसको। क्या कहते हैं बेटा? इसको कहते हैं लाल ग्रह। लाल ग्रह का मतलब होता है बच्चे, इसको कहते हैं रेड प्लैनेट, ठीक है। ये क्या है? ये नियरेस्ट टू, ये सबसे नियरेस्ट है किसके? सन के, नियरेस्ट टू सन, ठीक है। ये जो है वो सूर्य के सबसे नजदीक है। और वीनस जो होता है शुक्र, इसको क्या कहते हैं? हॉटेस्ट प्लैनेट कहते हैं, इसको गर्म ग्रह कहते हैं। ये सभी क्वेश्चंस आपको याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, ठीक है। राजपूत जी कोई बात नहीं, जल्दी जल्दी आप बताते जाइए तभी जाके बेहतरीन तरीके से आप सॉल्व कर पाओगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। यहां से सुमेलित, यहां पर आपका प्लेस दिया हुआ, यहां आपकी विशेषता दी हुई है, ठीक है। यहां लिखा हुआ मुंबई, विशाखापट्टनम, चेन्नई, कोची, और यहां लिखा है अरब की रानी, भारत का सबसे बड़ा पत्तन, भूबद्ध बंदरगाह और पूर्वी तट पर प्राचीनतम बंदरगाह। तो ये आपके ऑप्शन है, जल्दी से इनको मैच करिए और मैच करके बाद मुझे बताइए क्या इनका सही आंसर होगा, ठीक है। जल्दी से मुझे आंसर बताइए बेटा इसका क्या होगा, ठीक है। चलिए बताइए जल्दी से आंसर क्या होगा इसका भाई। देखिए जो मुंबई है ये क्या है? भारत का सबसे बड़ा पोर्ट है, मतलब ए का दो हो गया यहां से, ठीक है। और देखिए विशाखापट्टनम क्या है? विशाखापट्टनम एक लैंड लॉक, भू भूबद्ध जो है वो बंदरगाह, लैंड लॉक। लैंड लॉक वो होता है जो मान लीजिए ये एक बंदरगाह जो चारों तरफ से लैंड लॉक होता है, इसको कहते हैं लैंड लॉक बंदरगाह कहते हैं बेटा, ठीक है। और उसका देखिए दो तीन तो यहाँ पे मैच कर रहे हैं, आप बी आंसर यहां से लगा सकते हैं, दो तीन, तीसरे का चौथा आप यहां से। चेन्नई जो है प्राचीनतम बंदरगाह, और कोची जो होता है इसको कहते हैं अरब की रानी कहते हैं। हो गया क्वेश्चन यहां से, क्वेश्चन नंबर टू हो गया यहां से, टू का भी। सचिन यादव जी बिल्कुल सही आंसर दिया हुआ आप सभी ने। जल्दी जल्दी आंसर बता दीजिए, इस बार NDA एग्जामिनेशन निकालना है, और कैसे निकालोगे NDA एग्जामिनेशन? जब आप Target Defence Academy के साथ लगे रहोगे, Target Defence Academy के साथ आप जुड़े रहोगे तो NDA जरूर क्वालिफाई होगा। पहली बार इतिहास में Target Defence Academy free YouTube class लेके आया है, ठीक है। हम लोग यूट्यूब नहीं पढ़ाते हैं, सिर्फ ऑफलाइन ही हम लोगों के पास इतने बैचेस होते हैं कि यूट्यूब नहीं। तो जिन बच्चों को करना है वो आ सकते हैं और पढ़ सकते हैं, नीचे नंबर लिखा वहां बात कर सकते हैं। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी क्रेटर झील है? क्रेटर झील वैसी होती है जो मेटेरॉइड्स होते हैं उनको गिरने से जो बनती है उन उसको कहते हैं क्रेटर झील। मतलब मान लीजिए कोई उल्का पिंड अगर गिर गया और उल्का पिंड बनने के बाद वहां गड्ढा हो गया और उसके बाद वो पानी भर गया, तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं क्रेटर कहते हैं बेटा। क्या कहते हैं इसको? ये झील कहते हैं। तो ये कौन है? लोनार झील है। लोनार झील कहां पर पड़ती है? लोनार झील पड़ती है बेटा महाराष्ट्र में पड़ती है। लोनार झील कहां पड़ती है? महाराष्ट्र में पड़ती है। इंपॉर्टेंट सवाल है, आ सकता है आपके एग्जाम में। जी जल्दी बताइए फी कितनी है? फी बेटा देखिए नीचे यहां पर नंबर लिखा हुआ है eight nine five three five three two one one five, दूसरा नंबर लिखा है eight eight five three five three two one three four. इस नंबर पे आप कॉल करके फीस से रिलेटेड सारी चीजें आप पूछ सकते हैं, ठीक है बेटा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या होगा। कह रहा है किसी मरुस्थल में अल्पकालिक झील का सूक्ष्म कड़ी संस्तर किस नाम से जाना जाता है?
Free gained bed of, free gained bed of ephemeral lake is desert is also known as, उसको क्या कहते हैं? उसको प्लाया कहते हैं, ऑसिस मरु उद्यान कहते हैं, ड्रूमलिन कहते हैं, या फिर नेचुरल जो है वो लेवी कहते हैं, प्राकृतिक तटबंध कहते हैं। जल्दी से मुझे आंसर बताइए क्या आंसर होगा फोर्थ का। जी बताइए, फोर्थ का ए आंसर होगा, उसको प्लाया कहते हैं बेटा। क्या कहते हैं उसको? उसको प्लाया कहते हैं। फोर्थ का ए इसका करेक्ट आंसर, ठीक है, जल्दी जल्दी बता दीजिए बेटा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कौन सा कारक भौम जल ग्राउंड वाटर के वितरण को प्रभावित नहीं करता है? Which one of the following factors does not affect the distribution of groundwater? तो which one of the following factor affect the distribution of groundwater कौन सा करता है? आपके इसमें ऑप्शन है वर्षण की मात्रा, अमाउंट ऑफ प्रेसिपिटेशन, वाष्पीकरण की दर, rate of evaporation. Next is the ability of the ground surface allow water to in infiltrate into the ground system. और नेक्स्ट क्या कह रहा है आपका डिस्टेंस फ्रॉम द सी। कौन सा इफेक्ट नहीं करता और कौन सा इफेक्ट करता है, ठीक है। जल्दी से मुझे रिप्लाई करके आंसर बताइए बेटा क्या आंसर होगा इसका। डी आंसर सभी बच्चों का सही आ रहा है, बिल्कुल। समुद्र तल से दूरी जो है वो इसका कोई फर्क नहीं पड़ता है, बाकी चीजों का फर्क पड़ता है, लेकिन समुद्र तल से दूरी पर ग्राउंड वाटर का कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। बाकी वर्षा की मात्रा पर पड़ेगा, जहां वर्षा की मात्रा कम होगी वहां पर ग्राउंड वाटर भी कम होगा। वाष्पीकरण की दर अगर ज्यादा होगी तो क्या होगा, जो ग्राउंड वाटर होगा वो इवापोरेट हो जाएगा ऊपर की तरह। और भौम जल प्रणाली में के जल अंतःस्तन भू सतह की क्षमता की कितना वो जल को स्टोर कर पा रही है या कितना जल को इसको स्टोरिंग पावर है, तो ये इन चीजों चीजों पर डिपेंड करता है, लेकिन डिपेंड किस पे नहीं करता, डिस्टेंस फ्रॉम द सी। तो इसका आंसर क्या होगा प्यारे बच्चों, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला कह रहा है संविधान के 35वें अधिनियम 1974 निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है, ठीक है। तो 35वां संविधान, देखिए अमेंडमेंट से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन से एक बनेगा, 100% बनेगा। पिछली बार भी पढ़ाया था, वहां से भी क्वेश्चन बना हुआ था, इस बार भी बनेगा। तो जितने भी अमेंडमेंट से बच्चों उनको एक बार रिवाइज जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि अमेंडमेंट से आपके एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनेंगे बेटा। तो यहां जल्दी से इसका आंसर बताइए मुझे क्या आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स का आंसर यहां पर जी, सिक्स का बी आंसर बिल्कुल सही आंसर यहां से दिया हुआ सभी ने भाई कि सिक्किम पे डिपेंड करता है। किस पे भैया है ये, किस राज्य से संबंधित है? सिक्किम से संबंधित है, जो थर्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1974 है, this is related to Sikkim, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बेटा हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा अधात्विक खनिज है? अधात्विक मतलब नॉन मेटालिक मिनरल कौन सा इनमें से? देखिए लोहा क्या होता है, ये मेटालिक होता है, मेटल होता है लोहा ना। कॉपर क्या होता है, ये भी मेटल होता है बेटा, ठीक है। बॉक्साइड यहां से क्या होता है, बॉक्साइड क्या होता है, ये एल्युमिनियम का ओर होता है। क्या होता है बच्चे, एल्युमिनियम का ओर होता है, मतलब एल्युमिनियम का अयस्क होता है, ठीक है। तो ये भी क्या होता है, इसको भी हम मेटालिक कैरेक्टर कर सकते हैं या फिर इसको हम धात्विक गुण को कहा जा सकता है। यहां से आंसर क्या लगाओगे, करेक्ट अभ्रक लगाओगे, माइका जिसको कहते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा सही है, माइका इसका सही आंसर है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधात्विक खनिज बेटा कौन सा है, तो इसमें से है माइका, बी आंसर। कितने लोगों का आंसर बी यहां से आया हुआ है भाई, जी सेवन का बी, माइका, सचिन यादव, मिहिर श्रीवास्तव, कुलदीप, अभय, सचिन यादव, एट सी, ठीक है। चलिए आगे आगे आंसर मत बताइए। अगला लिखा हुआ है यहां पर कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत के उत्तरी राज्यों में एक रबी की फसल है? जल्दी बताइए आंसर क्या होगा। Which one of the following is a rabi crop on the northern state of India? Rice है, बाजरा है, बार्ले है या फिर रागी है? आंसर क्या होगा यहां से, जल्दी मुझे आंसर बताइए इसका। क्वेश्चन नंबर एट, एट का आंसर क्या होगा बेटा यहां से? बार्ले। जो नॉर्दर्न स्टेट होती हैं वहां पर क्या है बेटा, बार्ले वहां की एक मेन रबी क्रॉप है वहां सर, रबी क्रॉप, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आ, उत्तर पश्चिम यूरोप की नदियों का अच्छा उदाहरण कौन सा है? The river of the north west Europe are good examples of, तो किसका एग्जाम्पल्स है यहां से? जल निकास के समांतर का, जल निकास के त्रिज्मी पैटर्न का, जल निकास के कंकरी कंटी पैटर्न का, जल निकास के जलयुक्त पैटर्न का। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर मुझे बताइए क्या होगा। इसका आंसर होगा यहाँ पे बार्ब्ड पैटर्न ऑफ ड्रेनर, जिसको क्या कहते हैं बेटा, बार्ब्ड पैटर्न ऑफ ड्रेनर। इसको कहा क्या जाता है? जल निकास के कंटकी पैटर्न को। तो जो जल निकास का कंटकी पैटर्न होता है इसको क्या कहते हैं हम लोग? इसको कहते हैं कि भाई उत्तरी यूरोप की अच्छी नदियां जो होती है उनका ये उदाहरण होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है निम्नलिखित महासागरी धाराओं में से कौन सी शीत है? Which one of the following ocean current is cold current? South Atlantic drift, Mozambique current, eastern ऑस्ट्रेलियाई करंट, कैरिबियन करंट। आंसर क्या होगा इसका, जल्दी से बताइए जी। नाइन्थ का पूर्वी ऑस्ट्रेलियन धारा, क्या यहां से आंसर लगाओगे भाई? पूर्वी ऑस्ट्रेलियन धारा, ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट जो होगा ये यहां से क्या है, कोल्ड करंट है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग बेटा। अगला क्वेश्चन कह रहा है पारादीप बंदरगाह किस नदी पर स्थित है? Paradip port is located on the delta of which river? जल्दी बताइए। रेहंद पर स्थित है, गंगा पर स्थित है, महानदी पर स्थित है या फिर बैतरनी पर स्थित है? किस रिवर पर स्थित? जल्दी से मुझे रिप्लाई करके बताइए बेटा इसका। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपने आसपास शेयर करिए, जितने भी लोग हैं सभी लोग शेयर करिए बेटा इसका आंसर, ठीक है, सभी लोग शेयर करिए जी। ग्यारह, टेंथ नहीं आया क्या क्वेश्चन पे? अच्छा टेंथ हो गया था यहाँ पे, ग्यारह का आंसर, ठीक है। चलिए बताइए बेटा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर क्या होगा यहां से भाई? ग्यारह जी बताइए आंसर। ग्यारह का सी आंसर यहां से होगा, महानदी। बिल्कुल सही आंसर आप सभी ने दिया भाई। महानदी पर जो है ये पारादीप डेल्टा स्थित, ये पारादीप बंदरगाह सिचुएटेड है। अगला क्वेश्चन कह रहा है भाई यहां से कि कौन सी परिकल्पना यहां से जो है वो सिद्धांत ब्रह्मांड की जो थ्योरी है या उत्पत्ति है उसके निर्माण में या व्याख्या करती है। निहारिका परिकल्पना, द्विधारी जिसको बाइनरी थ्योरी कहते हैं, बिग बैंग थ्योरी महाविस्फोट सिद्धांत कहते हैं, या फिर ग्रहाणु परिकल्पना जिसको कहते हैं। तो आंसर क्या होगा इसका, जल्दी से मुझे बताइए बेटा।
जी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का आंसर बताइए, किस पे डिपेंड करता है ये? तो आप सभी को पता है कि जो यहाँ पर हाइपोथेसिस थ्योरी जो एक्सप्लेनेशन देता है किसके बारे में बेटा, ब्रह्मांड के बारे में, यूनिवर्स के बारे में जो करता है वो संबंधित है बेटा बिग बैंग थ्योरी से, महाविस्फोट के सिद्धांत से संबंधित है। आंसर इसका करेक्ट लगाएंगे प्यारे बच्चों, सी वाला आंसर इसका हो जाएगा। ठीक है, क्या आंसर लगाओगे बच्चा? सी इसका करेक्ट आंसर लगाओगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा न्यायेतर अधिकार है? Which one of the following is a non judicial right? Non judicial right कौन सा है यहाँ पे? नॉन जुडिशियल राइट जल्दी बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर बताइए क्या होगा, इनमें से कौन सा नॉन जुडिशियल है? देखिए राइट टू एडिकेट लिवलीहुड, पर्याप्त आजीविका का अधिकार। अगला लिखा राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये जो है न्यायेतर या फिर नॉन जुडिशियल है, ये भी अभियुक्त का अधिकार, ये भी। इसका आंसर ए होगा यहां से, राइट टू एडुकेट, पर्याप्त आजीविका का अधिकार यहां से। तो थर्टीन का आंसर क्या लगाएंगे आप लोग? ए आंसर लगाएंगे, पर्याप्त आजीविका का अधिकार यहां से लगाएंगे बेटा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी रिट नहीं है। आपने पांच रिटों के नाम पढ़े होंगे यहां से, जैसे मैंडमस है, हैबियस कॉर्पस है, सेंडिवेरी है, क्वावारंटो है, है ना। तो ये क्या है, इनमें से कह रहा है कि कौन सी रिट नहीं है। सोवरेनिटी जो है, जो पृथकीकरण होता है, ये रिट नहीं है। बाकी इसमें जो है बेटा वो सारी की सारी रिट है। तो यहां से आंसर क्या लगाओगे आप लोग? सोवरेनिटी मतलब पृथकीकरण, ये नहीं, बाकी सारे जो दिया हुआ है ये इसकी रिट है। ठीक है यार, शेयर करो एक बार अपने आसपास, शेयर नहीं करोगे तो फिर क्लास में मजा नहीं आता बिल्कुल, है ना। शेयर करो पहले सब लोग, जितने लोग देख रहे हो सात लोग, एक एक को भी अगर शेयर करोगे तो पंद्रह बीस पच्चीस तीस तो हो ही जाओगे अभी तुरंत। ठीक है, शेयर करिए पहले जल्दी से। जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो भाई सब्सक्राइब करिए चैनल को जल्दी से। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार का भाग नहीं है। Which one of the following is a not a part of a fundamental right. तो इनमें से कौन सा फंडामेंटल राइट्स का अधिकार नहीं? शिक्षा का अधिकार है ना, अल्पसंख्यकों द्वारा शैक्षिक संस्थान का अधिकार, अगला लिखा हुआ उपाधियों का, उपाधियों से विभूषित अधिकार, या फिर अनटचेबिलिटी, राइट अगेंस्ट अनटचेबिलिटी। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन का क्या होगा यहां से आंसर? देखिए फंडामेंटल राइट जो है, शिक्षा का अधिकार, ये फंडामेंटल राइट है। Right to establish education institution by minorities, ये भी एक फंडामेंटल राइट है कि जो भैया एस सी एस टी होते हैं या अल्पसंख्यक होते हैं उनके लिए शैक्षणिक संस्थान को जो है वो लागू किया जाए। तीसरा कह रहा है right to conferred with title, उपाधियों से विभूषित होने का अधिकार ये नहीं है। ठीक है, राइट अगेंस्ट अनटचेबिलिटी, ये भी एक फंडामेंटल राइट्स है कि भाई अगर अस्पृश्यता का अंत होना चाहिए।
तो यहां से आंसर क्या लगाओगे, सी इसका करेक्ट आंसर होगा बेटा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान का प्रकार नहीं है, which one of the following is not a function of the constitution of India. तो इनमें से कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया नहीं है? यहां से राजनीति में अच्छे लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करना, अगला लिखा हुआ नागरिकों को अधिकार के एक समुच्चय की गारंटी देना, अगला लिखा हुआ यहां से कि सरकार के विभिन्न अंगों को शक्ति को परिभाषित करना, न्यायपूर्ण समाज के लिए स्थितियां सृजन करना। क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर जल्दी से मुझे बताइए क्या आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 16 का। जी 16 का आंसर कह रहा है कि कौन सा संविधान का प्रकार नहीं, यार संविधान का प्रकार ये नहीं है, to ensure participation of good, राजनीति में अच्छे लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करना, जिस पर केस चल रहा होता है, जो जेल में बंद होता है वो भी इलेक्शन लड़ सकते हैं, राजनीति में आ सकते हैं, ठीक है। तो जो कुछ नहीं करता है वो राजनीति करता है, ये मेरे शब्द नहीं किसी और के हैं, मैंने चिपका दिए यहाँ पे, है ना। तो यहाँ से क्या होगा, राजनीति में अच्छे लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करना, ये संविधान का प्रकार के अकॉर्डिंग नहीं है यहाँ से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि जैव विविधता के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। Which one of the following statement is not true about the biodiversity. तो जल्दी से मुझे क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर बताइए बेटा, क्या आंसर होगा 17 का, 17 का जी। देखिए बायोडाइवर्सिटी शब्द का वॉल्टर ओजन ने किया था, गलत है, मतलब यही सही इसका। बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट शब्द का निर्माण मारियन ने 1988 में किया था, सही है। ऐसे क्षेत्र बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट कहलाते हैं जहां बहुत अधिक जैव विविधता होती है, बिल्कुल कहलाते हैं। विश्व में जैव विविधता 100 से अधिक संवेदनशील स्थलों की पहचान की गई है। ये सारे स्टेटमेंट सही हैं। यहां से डी स्टेटमेंट इसका जो होगा 17 का, 17 का डी ऑप्शन, सर सॉरी हो गया थोड़ा सा गड़बड़। यहां से आप लोग आंसर लगाओगे इसका डी वाला आंसर लगाओगे बेटा, ठीक है, इसका डी आंसर आप लोग करेंगे। तो यहां से आंसर लगाओगे आप लोग बेटा डी वाला आंसर यहां से होगा, ये वाला लगाओगे यहां से, क्या लगाओगे भाई, अरे चलो भैया डी आंसर यहां से, ठीक है। चलिए बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा हम लोग। लिखा हुआ है पृथ्वी का वायुमंडल निम्नलिखित में से किसके द्वारा तप्त होता है, ये बताइए। बहुत आसान क्वेश्चन है। The earth atmosphere is mainly heated by which one of the following factors. जल्दी बताइए मुझे आंसर क्या होगा इसका। जी सचिन सचिन सचिन, मिहिर श्रीवास्तव, सचिन, ये अमन ओझा, आदित्य ओझा, ये सब कहाँ है भाई? सचिन यादव जी हैं, ओझा ब्रदर को अंकित था, ये सब कहाँ चले गए भाई? सो रहे हैं क्या ये सब के सब? बताइए।
क्या आंसर होगा यहां से, किसके द्वारा होता है? देखिए लघु तरंगों द्वारा नहीं होता, परावर्तित सौर विकिरण, दीर्घ तरंग पार्थिव जो लॉन्ग वेव टेरेस्टेरियल और रेडिएशंस होते हैं इनके द्वारा होता है। क्या भाई? इनके द्वारा होता है पृथ्वी का वायुमंडल गर्म। आंसर यहां से लगाओगे सी, और सी के साथ आगे आप बढ़ोगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है भूपृष्ठ से ऊपर की ओर बढ़ते परतों का सही क्रम कौन सा है? तो कौन सा सही क्रम होगा? ये मान लीजिए पृथ्वी है, ठीक है, तो सबसे पहले होती है ट्रोपोस्फेयर, है ना, फिर स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, है ना, आइनोस्फेयर, और फिर होती है अगली एक्सोस्फीयर। तो ये होता है यहां से टस्मी, आप याद रख सकते हो यहां से। तो ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, है ना। आंसर कौन सा लगाओगे जल्दी से क्वेश्चन नंबर 19 का मुझे बताइए। यही बी वाला आंसर आप लोग लगाएंगे, बाह्य मंडल, जो क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल और बाह्य मंडल, यही इसका करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 19 का। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इंडोनेशिया के निम्नलिखित में से किस भूक्षेत्र को भूमध्य रेखा स्पर्श नहीं करती है? मतलब जो इंडोनेशिया है उसके किस भूक्षेत्र को आ, जो भूमध्य रेखा है वो स्पर्श नहीं करती है? तो वो बेटा जो जावा होता है, सुमात्रा, सुलावेसी और कलिमंटन, इन तीनों को भूमध्य रेखा जो इक्वेटर होती है वो टच करती है, सिर्फ जावा को वो टच नहीं करती, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग इसका आंसर कौन सा लगाओगे आप सभी लोग? सी वाला आंसर लगाओगे बेटा, जावा। यहां से Java is the correct answer हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी अवसादी चट्टान जैविक रूप से बनती है? Which one of the following sedimentary rocks originally organically form. तो इसमें से कौन सा है जो ऑर्गेनिकली फॉर्म होती है? तो वो होता है बेटा आपका चौक। चौक क्या होता है? जो ऑर्गेनिकली फॉर्म होता है। यहां से आंसर लगाओगे आप लोग डी आंसर। क्या होगा बेटा? Chalk is the correct answer हो जाएगा यहां से, डी वाला, इससे नहीं बनती बाकी सबसे। अगला क्वेश्चन कह रहा है यहां से कि कोपेन के जलवायु के अनुसार अक्षरकूट C F A, C F A जो है वो क्या रिप्रेजेंट करता है? Tropical climatic, humid, sub tropical climatic, tundra climatic या फिर ट्रॉपिकल एंड ड्राई वेट। यहां से तो किसको डिपेंड करता है बेटा, जल्दी बताइए। ह्यूमिड ट्रॉपिकल क्लाइमेट, आर्द्र उपोष्ण जलवायु को डिफाइन कौन करता है? सी एफ ए। तो 22 का आंसर यहां से क्या लगाएंगे आप लोग? बी वाला आंसर करेक्ट करिएगा यहां से, यही सही आंसर इसका, ठीक है। अगला देखिए क्या है, कह रहा है निम्नलिखित में से किस वलन में अक्षीय तल वास्तव में क्षैतिज रूप से पाया जाता है? In which of the following folds the axial plane found to be the virtual horizontal. किसमें पाया जाता है? आइसोक्लिनिकल जो होता है, एंटी क्लिनिकल होता है, रिकम्बेंट होता है या फिर मोनोक्लिनिकल होता है। आंसर यहां से क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 23 का मुझे बताइए क्या आंसर होगा यहां से। जी रिप्लाई करिए मुझे बच्चों, क्या आंसर होगा यहां से? रिकम्बेंट करेक्ट आंसर सही यहां से, सी वाला आंसर, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट कह रहा है कि ग्रीनविच समय से निम्नलिखित में से कौन सा देश समयांतर अधिकतम है? देखिए समयांतर अधिकतम कब होगा? जब उसका जो होगा, जो लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड होगा वो ज्यादा होगा। आप सभी को पता है कि ये पृथ्वी है, अगर ये लाइन जो होती है ये लॉन्गिट्यूड होती है, ठीक है, और जो ये पृथ्वी होती है, जो ये लाइंस होती है ये लेटीट्यूड होती है। क्या होती है बेटा? ये होती है लेटीट्यूड होती है, और ये होती है लॉन्गिट्यूड होती है, ठीक है। तो जिसका ज्यादा होगा उस पर ये डिपेंड करेगा बेटा। तो किसका? भूटान का। यहां से आंसर क्या लगाओगे? Bhutan. D is the correct answer. देखिए जो क्वेश्चंस हैं वो इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके एग्जाम में ये खूब सारे पूछे जा चुके हैं, ठीक है। आगे भी संभावनाएं हैं कि ये क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं बेटा, आगे भी ये क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं, इसीलिए क्लास में बने रहेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा। अगला लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, किसके बारे में? भारत के महान्यायवादी के बारे में। महान्यायवादी को कहते हैं अटॉर्नी जनरल कहते हैं। अटॉर्नी जनरल की जो नियुक्ति होता है वो भारत का राष्ट्रपति करता है, प्रेसिडेंट करता है। ये क्या होता है? ये भारत सरकार का लीगल एडवाइजर होता है। क्या होता है बेटा? भारत सरकार का लीगल एडवाइजर होता है अटॉर्नी जनरल। तो यहां से कह रहा है इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है, किसके बारे में? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में। तो इसके बारे में देखिए, पहला कह रहा है उसे केवल भारत के उच्चतम न्यायालय के सुनवाई में अधिकार है। नहीं, उसे भारत के सिर्फ उच्चतम न्यायालय नहीं, किसी भी न्यायालय में सुनवाई का अधिकार है। किसी भी न्यायालय में सुनवाई का अधिकार है। वह ऐसा पारिश्रमिक प्राप्त करेगा जो राष्ट्रपति देगा, बिल्कुल सही बात है। वह उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए उसकी क्वालिफिकेशन होना चाहिए। भारत सरकार को सभी विधि संबंधित विषयों पर सलाह देगा। आंसर इसका ए सही होगा, बाकी सारे आंसर इसके जो है वो कह रहा है कौन सा इसके बारे में सही नहीं है, तो बाकी सारे सही है, सिर्फ ए है जो इसके बारे में सही नहीं है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग बेटा। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किसने राज्य की नीति निदेशक तत्व को भारत के लिए संविधान की अनूठी विशेषता कहा? जवाहरलाल नेहरू ने, राजेंद्र प्रसाद ने, एस एन मुखर्जी ने या फिर बी आर अंबेडकर ने? क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर मुझे बताइए क्या होगा जल्दी से सभी लोग इसका, जी जल्दी से बताइए बेटा क्या आंसर होगा इसका, फटाफट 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 जल्दी बताते जाइए, बताएंगे तभी होगा मामला भाई, सही है ना, वरना होगा होगा नहीं सही मामला। NDA एग्जामिनेशन आपका परसों है, है ना, कल का दिन और यही रात अंतिम, यही रात भारी। जल्दी से एक बार शेयर जरूर करिएगा, शेयर नहीं करोगे तो फिर भाई हमको भी मजा नहीं आएगा। सचिन यादव, चेतन, चेतन कहाँ गया भाई? चेतन सिंह आ तो गया, चेतन आ गया। ये ओझा ब्रदर अभी नहीं आए हैं, है ना। यहां से आंसर लगाओगे बी आर अंबेडकर। किसने कहा था भाई? बी आर अंबेडकर ने कहा था। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है भाई, कह रहा है मुंडा भाषा समूह किस परिवार से संबंधित है? ठीक है, the Munda language group belongs to which family? Austric family से बिलोंग करते हैं, द्रविडियन फैमिली से बिलोंग करते हैं, शिनो टिबेटियन से बिलोंग करते हैं, या फिर इंडो यूरोपियन से बिलोंग करते हैं? किससे बिलोंग करते हैं? जल्दी से मुझे क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर बताइए बेटा, किससे बिलोंग करते हैं? जी ऑस्ट्रिक, जो मुंडा है, मुंडा समूह के जो जनजाति है एक पाई जाती है, ये ऑस्ट्रिक समूह से बिलोंग करती है बेटा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, स्वेज नहर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? स्वेज नहर के बारे में, स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ था? देखिए यहां पे लिखा हुआ 1869 में हुआ था। लाल सागर तथा भूमध्य सागर को जोड़ती है। इनमें छह जलपास तंत्र हैं और जहाज जलपोषों के लिए विभिन्न तलों को पार करते हैं। महासागर के लिए यूरोप को नया प्रवेश द्वार प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर बताइए जल्दी से। सी आंसर किसी बच्चे ने दिया हुआ, बिल्कुल सही आंसर। इसमें छह जो है कह रहा है, हाँ बिल्कुल, जहाज जलपासों से पार नहीं होते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखिए भाई क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय सिविल सेवा के लिए योग्यता अर्जित करने वाला पहला भारतीय था? जल्दी बताइए। Which one of the following was the first Indian to qualify the Indian civil services? तो इंडियन सिविल सर्विसेज यहां पर जो है वो कौन था जो क्वालिफाई करने वाला बना था? सबसे पहले सत्येंद्रनाथ टैगोर बने हुए थे, सुरेंद्रनाथ बनर्जी बने हुए थे, आरसी दत्ता बने हुए थे, या फिर सुभाष चंद्र बोस बने थे। क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर बताएंगे आप। Satyendranath Tagore is the right answer होगा। फर्स्ट आईसीएस बनने वाले कौन थे बेटा? सत्येंद्रनाथ टैगोर थे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस कारण की वजह से इंग्लैंड में सबसे पहले औद्योगिक क्रांति हुई थी? देखिए सबसे पहले औद्योगिक क्रांति कहाँ हुई थी? इंग्लैंड में हुई थी। इंडस्ट्रियलाइजेशन कहाँ हुआ था? सबसे पहले इंग्लैंड में हुआ था इंडस्ट्रियलाइजेशन। अब ये जो है इसमें क्यों हुआ था? देखिए सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ पर कि आविष्कारों ने औद्योगिक मार्ग का किया प्रसाद, बिल्कुल सही आविष्कार। जब नए नए इन्वेंशन होने लगेंगे तो क्या होगा, उसमें औद्योगिक क्रांति जो जैसे स्टीम इंजन का आविष्कार हुआ तो उससे क्या होगा, नए नए इक्विपमेंट चलना शुरू कर देंगे। दूसरा कह रहा है कि इसके लिए अनुकूल सामाजिक और राजनीतिक संरचना थे। बिल्कुल किसी भी देश में इंडस्ट्रियलाइजेशन या किसी के लिए सामाजिक मतलब जो एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण होता है, साइंटिफिक अप्रोच होता है, वो होना चाहिए। तीसरा कह रहा है इसमें कि नौगम्य नदियों ने अंतरस्थलीय परिवहन को आसान बनाया, बिल्कुल सही बात है, आसान बना दिया भैया। उसके बाद इसने पूंजीवादी व्यवसाय की प्रधानता को देखा, बिल्कुल देखा। तो यहां से सही आंसर सही है सभी के सभी, यहां से 1 2 3 4 इंग्लैंड में इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए सारे के सारे जो कारक हैं वो सही थे यहां पर, ठीक है बच्चा। अगले क्वेश्चन पे देखते हैं भाई।
अगला क्वेश्चन कह रहा है भाई, भारत के संविधान के अनुच्छेद 46 किसके शैक्षणिक और आर्थिक हितों के प्रोत्साहन का उल्लेख करता है? धार्मिक अल्पसंख्यकों का, अनुसूचित जाति एवं जनजाति का, बड़ी सिंचाई परियोजनाओं से विस्थापित का, या फिर आर्थिक रूप से जो वंचित रह गए हैं उनके लिए, किसके लिए करता है? तो ये भैया यहां से करता है अनुसूचित जाति और जनजाति के समूहों या जो कमजोर वर्ग होते हैं उनके उत्थानों के लिए आर्टिकल 46 वर्क करता है। अगला कह रहा है स्वतंत्र भारत के मंत्रिमंडल में प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? Who was the first education minister in the first cabinet of independent India? तो first cabinet of independent India में सबसे पहला अफजाली बेटा मैराथन तो चल रही है, तो चल रही है, अभी आपकी मैथ्स हुई है, मैथ्स के बाद इंग्लिश हुआ, इंग्लिश के बाद GAT हुआ, कल फिर 10 बजे से क्लास आपकी स्टार्ट हो जाएगी, 10 से 3 या 4 बजे तक, है ना। क्वेश्चन नंबर 32 का आंसर बताइए, क्या आंसर होगा यहाँ से? सी आंसर यहाँ से लिखा हुआ है भाई, मौलाना अबुल कलाम आजाद। क्या होगा बेटा? मौलाना अबुल कलाम आजाद जो है वो क्या है भाई? <coughs> स्वतंत्र भारत के प्रथम एजुकेशन मिनिस्टर थे। निम्नलिखित में से किसकी मृत्यु निर्वासन में हुई थी? निर्वासन का मतलब who one of the following died during exile या फिर इन एग्जाइल? रानी लक्ष्मीबाई, बहादुर शाह जफर, तात्या टोपे या फिर नाना साहब। 33 का आंसर बताइए, क्या आंसर होगा भाई? जल्दी बताइए क्या आंसर होगा बेटा जी, फटाफट। क्वेश्चन नंबर 33 का आंसर बताइए। 33 का बी आंसर होगा बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर को रंगून भेज दिया गया था, है ना, रंगून या उस समय इसको यंगून कहते थे, और ये कहां पर था? बर्मा। और यहां पर इनके एग्जाइल के दौरान जो है वो <coughs> मौत हो गई थी बेटा इनका। अगला लिखा हुआ तत्वबोधिनी पत्रिका के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तत्वबोधिनी सभा, तत्वबोधिनी सभा के बारे में कौन सा इसमें से सही नहीं है बेटा? कह रहा है इसने बांग्ला भाषा में प्राचीन अध्ययन को प्रोत्साहित किया, इसने संस्कृत के स्रोतों के माध्यम से प्रोत्साहित किया, इसने फारसी के स्रोतों को प्रोत्साहित किया। जल्दी बताइए, इसने पश्चिमी स्रोतों के माध्यम से व्यवस्थित अध्ययन को प्रोत्साहित किया। जल्दी से क्वेश्चन नंबर 34 का आंसर मुझे बताइए बेटा, फटाफट से फटाफट सभी लोग सभी लोग बता दीजिए। बहादुर शाह जफर, मीर श्रीवास्तव जी, बिल्कुल सही आंसर है। सभी लोग शेयर करते जाइए, सब्सक्राइब करते जाइए, लाइक करते जाइए। Target Defence Academy का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है ना, क्लासेस आपको मिलती रहेंगी, सारी डिटेल्स आपको मिलती रहेंगी। निम्नलिखित में से किस वर्ष ब्रिटिश शासन ने संथालों को बसाने के लिए बड़े भूभाग पर दामिन एक कोह के रूप में सीमांकन किया? संथालों को बसाने के लिए जो है ब्रिटिश शासन ने क्या किया, यही आपसे सवाल यहां पे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर 35, 35 का आंसर यहां से लगाएंगे आप 1832। <clears throat> कब किया बेटा इन्होंने? 1832 में किया। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कोयला क्षेत्र झारखंड में स्थित नहीं है?
यहां ये नहीं पूछ रहा कौन सा झारखंड में स्थित है, कह रहा है कौन सा झारखंड में स्थित नहीं है बेटा। तो जल्दी से मुझे बताइए 36 का आंसर की कौन सा नहीं है। उमरिया, उमरिया नहीं है, बाकी झरिया भी है, रामगढ़ भी है, देवगढ़ भी है ना। जितने भी देखो झरिया, देवगढ़, रामगढ़, ये सारे के सारे कहाँ स्थित बेटा? ये ये झारखंड में स्थित है। बाकी जो उमरिया है झारखंड में स्थित नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है भाई, गुरुत्वाकर्षण बलों के प्रभाव के कारण महासागरीय जल में होने वाले आवधिक उतार चढ़ाव को क्या कहते हैं? जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है सूर्य व चंद्रमा के बीच या पृथ्वी के बीच होता है, तो उनसे क्या इंपैक्ट पड़ता है? उनसे टाइड्स आते हैं। टाइड्स का मतलब होता है कि स्प्रिंग्स आते हैं, एक नीप टाइड होता है, एक स्प्रिंग टाइड होता है, ज्वार भाटा जिनको कहते हैं। तो यहां से आंसर क्या होगा बेटा? सी आंसर लगाओगे, ज्वार भाटा। अगला क्वेश्चन कह रहा है बेटा यहां से कि महात्मा गांधी के अस्पृश्यता विरोधी अभियान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? महात्मा गांधी का जो अनटचेबिलिटी मूवमेंट था उसके बारे में which one of the following statement means the right statement. तो क्वेश्चन नंबर 38 का मुझे आंसर बताइएगा आप लोग क्या होगा। 38 का क्या होगा कि प्रयोजन के लिए अखिल भारतीय हरिजन सेवक संघ की स्थापना किया हुआ था। दूसरा लिखा हिंदू में अब इसमें ये नहीं, बाकी कोई भी नहीं, सिर्फ ओनली वन यहां से आंसर सही होगा, क्योंकि इन्होंने इसके प्रयोजन के लिए भारतीय हरिजन सेवक संघ की स्थापना किया हुआ था। किसने? महात्मा गांधी ने किया हुआ था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि महाराष्ट्र में स्थापित परमहंस मंडली के संस्थापकों में से किसमें विश्वास रखते थे वो? तो कौन सी ऐसी चीज थी जिसमें वो विश्वास रखते थे? क्वेश्चन नंबर 39 का आंसर बताएंगे आप सभी लोग भाई। ये एक ईश्वर को मानने में तथा जाति नियमों को तोड़ने में विश्वास रखते थे। They believe in one God and break the caste system या फिर कास्ट रूल, इनमें ये विश्वास रखते थे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या है। कह रहा है यहां से सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। एक तरफ लिखा हुआ डैम, दूसरी तरफ लिखा हुआ राज्य, कौन सा डैम कहां पर है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी का आंसर जल्दी से बताइए क्या होगा भाई। जी बिल्कुल बताइए भैया। हीराकुंड बांध कहाँ है? उड़ीसा में है। ठीक है, पंचेत बांध झारखंड में है। कोसी जो होता है ये कहाँ है? बिहार है। उकाई कहाँ है? गुजरात में। तो यहां से बी वाला आंसर सही लगाएंगे आप, चार बी का चौथा, ठीक है, फोर्टी ए आंसर, तीन चार, ठीक है, थोड़ा सा गड़बड़ हुआ यहां से, इसको कर लेते हैं सही। कहाँ गया इरेजर? जी आंसर आप लोग बताइए, थोड़ा सा मैचिंग में कभी कभी प्रॉब्लम होता हो जाती भाई, है ना।
देखिए <coughs> ए का तीसरा हीराकुंड उड़ीसा हो गई होगा यहां से, पंचेत जो है ये झारखंड में, बी का चौथा, सी का दूसरा बिहार में पड़ता है, ये सही है। 3 4 2 1 मार्क्स सही किया था वो गलत हुआ ना, 3 4 2 1 बिल्कुल सही आंसर है। चलिए आगे बताइए, लिखा हुआ है पृथ्वी के वातावरण के तापमान की सामान्य ह्रास दर कहां पर 0 डिग्री सेल्सियस तक गिरती है? The normal lapse rate of the temperature of earth atmosphere is decreases या collapse drop to 0 degree Celsius. Question number 41 का मुझे आंसर बताइए क्या होगा। जी ये होगा जो क्षोभ सीमा के ऊपरी सीमा होता है, upper boundary of the tropopause. तो जब अपर बाउंड्री ऑफ ट्रोपोपॉज होगा वहां पर इसकी जो होगा सीमा 0 डिग्री टेम्परेचर तक ये कम हो जाएगा बेटा यहाँ पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि लोकटक झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? जल्दी से मुझे comment करके बताइए। सिक्किम में स्थित है, मणिपुर में स्थित है, उड़ीसा में स्थित है या फिर मिजोरम में स्थित है? कहाँ स्थित है लोकटक झील? क्वेश्चन नंबर 42, 42 का आंसर यहां से बी लगाओगे, लोकटक झील मणिपुर में स्थित है। बहुत आसान क्वेश्चन है ये वाला। अगला लिखा हुआ निम्नलिखित में से कौन सी मुख्य पट्टिका है? मुख्य पट्टिका का मतलब कि Pacific plate, Coros plate, Arabian plate या फिर फिलीलीन प्लेट। आंसर क्या होगा इसमें? क्वेश्चन नंबर 43 का आंसर बताइए कि कौन सी इसमें से मेजर प्लेट है। तो मेजर प्लेट कौन सी इसमें? पैसिफिक प्लेट जो है ये एक बहुत मेजर प्लेट है। ए आंसर यहां से लगाएंगे और आगे बढ़ते जाइए जल्दी से। बेटा परसों ही एग्जाम है आपका nda का, मेहनत नहीं करोगे तो मामला गड़बड़। हम्म चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर 44, अमेरिका स्वतंत्रता युद्ध से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अमेरिका ने नारा दिया था कि प्रतिनिधित्व के बिना कोई कराधान नहीं है। अमेरिकी व्यापारियों ने ब्रिटिश के बहिष्कार का सहारा लिया। अब इनमें से कौन सा सही है? क्वेश्चन नंबर 44, 44 का आंसर यहां से आप लोग लगाएंगे बेटा कौन सा? बोथ ए, एक और बी दोनों यहां सही है। अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध से संबंधित जितने भी चीजें होती। अगला कह रहा है यहां पर जो उदय है, उदय को कहते हैं उत्कृष्ट डबल डेकर एयर कंडीशनर यात्री ट्रेन जो होती है, है ना, डबल डेकर उत्कृष्ट डबल डेकर एयर कंडीशनर यात्री एक्सप्रेस पहली उत्कृष्ट है, किन स्टेशनों के बीच चली थी? क्वेश्चन नंबर 45 का आंसर बताइए भाई, आंसर बताइए किन स्टेशनों के बीच चली थी? क्वेश्चन नंबर 45 का आंसर जल्दी से मुझे रिप्लाई करिए सभी लोग भाई। जी मेहर, सचिन, अभय, ठीक है बताते जाइए, सचिन पाल, ठीक है, बताइए आंसर क्या होगा बेटा क्वेश्चन नंबर 45। बिल्कुल बेंगलुरु और कोयम्बटूर के बीच चली थी, बिल्कुल सही आंसर, किसके बीच चली थी? बेंगलुरु और कोयम्बटूर के बीच। 45 का बी, बेंगलुरु और कोयम्बटूर के बीच चली थी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है निम्नलिखित में से किस राज्य के पान को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है? किस राज्य के टैन को? The betel, betel leaf of which one of the following state has been accorded a GI tag recently? 46 का आंसर बताइए जल्दी से, क्या होगा बेटा? केरला, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं आप सभी लोग भाई। क्या आंसर होगा बेटा यहां से? Kerala is the correct answer हो जाएगा इसका। अगला कह रहा है कि इसे लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता वाले लॉ कमीशन के निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इनमें से इसने कानूनों के कोडीकरण का प्रयास किया, ये न्यायालयों के एक समान प्रणाली का विरोधी था। तो इसमें आंसर क्या होगा? 47 का आंसर मुझे बताइए, क्या आंसर है भाई 47 का, जल्दी बताइए। ए आंसर, बिल्कुल केवल एक सही इसका कि इसने कानूनों के कोडीकरण का प्रयास किया, it attempt to codify the laws, A option इसका करेक्ट सही है यहां से। अगला क्वेश्चन कह रहा है एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता रहे डिंको सिंह जिनकी हाल ही में मृत्यु की हुई है, वो किस खेल से संबंधित थे? जल्दी बताइए। डिंको सिंह यानी Asiatic Games gold medalist who died recently was associated with which one of the following games? तो 48 का मुझे आंसर बताइए, क्या आंसर होगा इसका? ये थे बेटा बॉक्सिंग से संबंधित थे, मुक्केबाजी से संबंधित थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्र जी सेवन का स्थायी सदस्य नहीं है? भारत ही जी सेवन का स्थायी सदस्य नहीं है, बाकी सारे जो है भारत के जो है जी सेवन के सदस्य। निम्नलिखित में से कौन सा फ्रेंच ओपन 2021 पुरुष एकल फाइनल्स का विजेता है? नोवाक जोकोविच, राफेल नडाल है यहाँ से, स्टेफानोस सिता सित्सिपास है या फिर डेनियल मेदवेदेव है। तो आंसर क्या लगाओगे? नोवाक जोकोविच इसका करेक्ट आंसर है, जो कि 2021 मेंस सिंगल फाइनल्स के विजेता रहे फुटबॉल में। यहाँ से 50 का आंसर क्या लगाओगे आप लोग? ए वाला आंसर लगाओगे यहाँ से बेटा, ठीक है जी। बॉक्सिंग बिल्कुल बताते जाइए आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा अंतरराष्ट्रीय योग दिवस 2021 का विषय था? जल्दी बताइए भैया। घर पर योगा, परिवार के साथ योगा, ये सही था। पर्यावरण के लिए योगा, योगा, योगा फॉर वेलबींग के लिए, कल्याण के लिए योगा, योगा फॉर पीस शांति के लिए। तो yoga for wellbeing, yoga for wellbeing का मतलब होगा कल्याण के लिए योगा। सी इसका करेक्ट आंसर यहां से आप लोग बेटा लगाएंगे। अगला लिखा हुआ है पहला भारतीय नौसैनिक यूरोपीय संघ नौसैनिक बल अभ्यास 2021 कहां आयोजित किया गया? जल्दी बताइए आंसर। क्वेश्चन नंबर 52 का आंसर क्या होगा बच्चा? 52 का होगा गल्फ ऑफ एडन। क्या होगा? अदन की खाड़ी में ये किया गया था बेटा। अगला सवाल देखिए, इजारा प्रणाली के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इट वॉज अ सिस्टम या कृषि राजस्व की एक प्रणाली थे, बिचौलियों का एक भूमिगत को प्रोत्साहित करना था। इस प्रणाली के तहत किसानों के लिए भू राजस्व तय किया गया। इजारादार राजकोष में एक निश्चित राशि का भुगतान करता था। क्वेश्चन नंबर 53 का आंसर बताइए क्या होगा? यहां होगा कि इस प्रणाली के तहत किसानों के लिए भू राजस्व तय किया जाता था जो कि एक फिक्स होता था, ठीक है। यहां से क्या किया जाता था भैया? फिक्स revenue system for peasant, ठीक है, किसके लिए? पीजेंट्स के लिए जो है वो फिक्स रिवेन्यू सिस्टम किया जाता था। आंसर सी होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। स्वदेशी आंदोलन के दौरान किसकी अध्यक्षता में कलकत्ता नेशनल कॉलेज की शुरुआत की गई थी? ये मैंने कल बताया हुआ था कि किसकी अध्यक्षता में जो है वो शुरुआत की गई थी। ये अरविंदो घोष की अध्यक्षता में शुरुआत की गई थी बेटा। किसके? अरविंदो घोष, स्वदेशी आंदोलन के बारे में। अगला लिखा हुआ है भाई 1800 में विजयनगर हम्पी के खंडहरों को निम्नलिखित ब्रिटिश और सर्वेक्षक इंजीनियर द्वारा सार्वजनिक किया गया। किसके द्वारा? जेम्स प्रिंसेपी के द्वारा, लिन मैकेंजी के द्वारा, जेम्स रेनल के द्वारा या फिर चार्ल्स मेटकाफ के द्वारा। 55 का आंसर बताइए क्या होगा? लिन मैकेंजी के द्वारा किया गया था। यहां से प्रियांशु उपाध्याय, बड़ा लेट आए भाई, लिन मैकेंजी, ठीक है, हाँ ये क्या होगा? कॉलिन मैकेंजी आंसर इसका होगा। अगला लिख रहा है भाई कि निम्नलिखित देशों में से कौन सा नेपोलियन के खिलाफ तीसरे महागठबंधन का हिस्सा नहीं था? आंसर बताइए 55 का क्या आंसर होगा इसका? जी फ्रांस, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो आप सभी लोग कि फ्रांस था जो नहीं था बेटा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, चंद्रयान टू के लैंडर निम्नलिखित में से कौन सा नाम दिया गया? जो चंद्रयान टू का लैंडर था <coughs> जो बीच में गायब हो गया था उसको क्या नाम दिया गया था? जल्दी बताइए। विज्ञान नाम दिया गया था, अनुसंधान नाम दिया गया था, प्रज्ञान नाम दिया गया था या फिर विक्रम नाम दिया गया था? जल्दी से आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर 57 का आंसर क्या होगा भाई? यहां से 57 का डी आंसर होगा, जिसका लैंडर का नाम था वो विक्रम था और बीच में ये गायब हो गया था। निम्नलिखित में से किस फिल्म को छाछठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्व सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के रूप में चुना गया चुना गया? बुलबुल कैन सिंह, हेलारो, बधाई हो या फिर उरी? किसको? जी हेलारो को चुना गया। बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं आप सभी लोग भाई, बी आंसर यहां से करेक्ट होगा इसका। अगला क्वेश्चन देखिए, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान क्या होता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या कहते हैं? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया को कहते हैं MgOH का होल ट्वाइस, ये कहते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया को। और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो होता है, ये आपने देखा होगा जो इनो होता है उसमें इस्तेमाल होता है, है ना। किस लिए इस्तेमाल करते हैं? To remove acidity To remove acidity from stomach. तो पेट से अम्लीयता दूर करने के लिए क्या होता भाई? पेट की अम्लीयता दूर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, पेट की अम्लीयता दूर करने के लिए। अब कोई अगर एसिडिक नेचर होगा तो बेसिक अगर जाएगा तो क्या होगा? सात के बाद जितने होते हैं वो बेसिक इन नेचर होते हैं। तो यहां से आंसर लिखोगे भाई टेन होगा यहां से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी निम्नलिखित में से किस यौगिक का उपयोग किया जाता है? जो ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी होता है वो उसमें कौन सा यौगिक का प्रयोग किया जाता है? जल्दी से बताइए। सिक्सटी का B, A G B R, silver bromide का प्रयोग किया जाता है बेटा ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में। अगला कह रहा है फेरस सल्फेट में क्रिस्टल की अणु पानी में अणुओं की संख्या कितनी होती है? इसका होता है ferrous sulphate F E S O four dot seven S two O. तो यहां पर इसके अणुओं की संख्या कितनी होगी? वाटर मॉलिक्यूल्स की सात होगी अणुओं की संख्या, सिक्सटी वन का डी आंसर यहां से आप लोग लगाएंगे बेटा, ठीक है। अगला कह रहा है भाई चूने के पानी में सी ओ टू गैस प्रवाहित करने पर प्राप्त अवक्षेप का रंग कैसा होता है? ये मिल्की होता है या दुधिया होता है? क्या होता है भाई? मिल्की होता है या दुधिया होता है या फिर सफेद होता है? तो यहां से आंसर क्या लगाओगे? सी वाला इसका करेक्ट आंसर लगाएंगे आप लोग बेटा। अगला लिखा निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा सामान्य ताप और दाब पर तरल है? मरकरी और ब्रोमीन, गैलियम और ब्रोमीन। आंसर बताइए जल्दी से बेटा जी। क्वेश्चन नंबर 63 का आंसर बताइए जल्दी से, क्या आंसर होगा बेटा? कि गैलियम ब्रोमीन होगा, मरकरी ब्रोमीन होगा, गैलियम और मरकरी होगा, गैलियम और सीजियम होगा। 63 63 का आंसर होगा बी, यहां से मरकरी और ब्रोमीन होगा। यहां से क्या होगा बेटा? मरकरी और ब्रोमीन होगा। नमक और एंथ्रेसीन के मिश्रण में से एंथ्रेसीन को अलग करने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का प्रयोग किया जाता है? यह किया जाता है सब्लिमेशन। सब्लिमेशन होता है जब जो ठोस होता है, ठोस सीधा किसमें चेंज हो जाता है? गैस में चेंज हो जाता है। Solid directly changes into gases. जैसे आपका N H four C L हो गया, जिसको हम कहते हैं क्या, अमोनियम क्लोराइड हो गया, आयोडीन हो गया बेटा यहां से, ठीक है। इसके बाद कपूर हो गया, कैम्फर हो गया, है ना, नैप्थेलीन हो गया। तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, इनमें क्या लगता है? सब्लिमेशन लगता है। इनमें से क्या लगता है बेटा? सब्लिमेशन लगता है यहां से। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है पौधे के अंकुर ऊपर की ओर गति दिखाते हैं, इसे किस प्रकार डिजाइन किया जा सकता है? अब पौधे की अंकुर ऊपर की तरफ अगर गति करेंगे, गुरुत्वाकर्षण उनका नीचे की तरफ लगेगा कि नहीं लगेगा? जब उनका गुरुत्वाकर्षण नीचे की तरफ लगेगा तो उस गति को हम कहेंगे क्या? उस गति को कहेंगे ऋणात्मक गुरुत्वानुवर्ती, उनको कहेंगे नेगेटिव जियोग्राफिको, जियोग्राफोस्कोपिक कहेंगे उसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है।
कह रहा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, है ना? प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कौन सा सही है, जल्दी बताइए। हाँ नौसादर ठीक है। क्वेश्चन नंबर 66 का आंसर बताइए क्या होगा बेटा, इनमें से कौन सा सही है? 66 बी क्या होगा यहां से? कार्बोहाइड्रेट बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीकृत होता है, बिल्कुल सही आंसर यहां से। कार्बोहाइड्रेट बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड का क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है। अनावृत बीजीय काष्ठी तने वाले सदाबहार पौधों को कैसे वर्गीकृत किया जा सकता है? इनको कहते क्या है? एक सिंपल सी लैंग्वेज आपसे पूछ लेगा कि इनको कहते क्या है, इनको कहते हैं जिम्नोस्पर्म या फिर जाइम्नोस्पर्म कहते हैं, डी आंसर। ये क्वेश्चन पूछा गया था आपके NDA एग्जाम में, निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक बेसिक पैकिंग ऊतक के रूप में जाना जाता है और जाइलम और फ्लोएम में पाया जाता है, उसको क्या कहते हैं? 68 जल्दी से आंसर बताइए। यहां इसको कहते हैं पैरेन्काइमा कहते हैं बेटा, क्या कहते हैं इसको? इसको पैरेन्काइमा कहते हैं। B is the correct answer हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन कह रहा है भाई कि किसी पौधे के तने में घेरे में वृद्धि निम्नलिखित में से किसमें होने वाली विभाजन के कारण होता है? जल्दी से क्वेश्चन नंबर 69 पढ़िए और मुझे आंसर बताइए क्या होगा। केवल पार्श्व विभाजन मतलब लैटरल मैरिज्म ओनली, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो आप सभी लोग भाई कि लैटरल मैरिज्म ओनली, यहां से इसका आंसर लगाएंगे। एक ही जीन की विभिन्न प्रारूप को क्या कहा जाता है? जीनोटाइप कहा जाता है, सिप पेयर्स कहा जाता है, एलीलीज कहा जाता है या फिर आइसोमर्स कहा जाता है, क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 70 का आंसर बताइए। इसको कहा जाता है एलीलीज, जिसको कहते हैं युग्म विकल्पी कहते हैं। क्या कहते हैं? युग्म विकल्पी कहते हैं। अगला लिखा हुआ है भाई, निम्नलिखित में से कौन सा वायरस अत्यधिक संक्रमण रोग चेचक के लिए जिम्मेदार हुआ करता था? तो जो चेचक होता था उसके लिए कौन सा जो है वो बड़ा जिम्मेदार हुआ करता था, जिससे मृत्यु भी हो जाती थी लोगों की, तो इसको कहते थे बेटा क्या हम? वेरियोला वायरस। क्या कहते थे? वेरियोला वायरस कहते थे इसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्प्लावकता क्या है? What is buoyancy? Buoyancy क्या है? जब आप किसी चीज को मान लीजिए इस बर्तन में पानी भरा हुआ है और आपने इसमें कोई अगर टुकड़ा डाल दिया ऐसे ही, तो ये क्या होगा, इसमें एक इसका भार नीचे की तरफ काम करेगा mg, इस पर एक वेट ऊपर की तरफ लगेगा जिसको बेवेंट फोर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? बेवेंट फोर्स कहते हैं या फिर उत्प्लावक बल कहते हैं। तो 72 का आंसर क्या होगा इसका भाई? डी लगाओगे यहां से कि एक अपवर्ड फोर्स है, ऊपर की ओर लगने वाला बल होता है बच्चा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है किसी वस्तु के भार और द्रव्यमान को न्यूटन के गति के नियमों से परिभाषित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 73, जल्दी से आंसर बताइए क्या होगा भाई।
ठीक है, द्रव्यमान अनुपातिक का नियतांक, द्रव्यमान अनुपातिक मास इज कांस्टेंट प्रोपोर्शनैलिटी, द्रव्यमान अनुपातिक का नियतांक यहां से कहेंगे, ठीक है, बाकी तो है नहीं, द्रव्यमान अनुपातिक का नियतांक नहीं है, है क्योंकि F इक्वल टू क्या होता है भाई, F इक्वल टू होता है मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, तो इसलिए आंसर इसका ये सही होगा। अगला लिखा हुआ है भौतिक विज्ञान के भूतपूर्व नियमों में से क्या अपेक्षित है, है ना, फंडामेंटल लॉज ऑफ फिजिक्स, इनमें से कौन सा होगा? जल्दी से आंसर मुझे बताइए क्या होगा। 74 का आंसर क्या होगा बेटा जी? ऊर्जा, कार्य और चार्ज का संरक्षण, ठीक है, यहां पर क्या होगा, ऊर्जा का संरक्षण ये इंडिविजुअल नहीं होगा, चार्ज और रैखिक संवेग का नहीं होगा, है ना, असंरक्षण बिल्कुल नहीं, ये होगा condense conservation of energy and momentum of charge, इसका संरक्षण होगा। करेक्ट ऑप्शंस होगा यहां से डी वाला इसका करेक्ट ऑप्शंस होगा। अगला लिखा हुआ है यहां से कि कार्य को एक जूल कहा जाता है कब, कार्य को एक जूल कहा जाएगा कब, कब कहा जाएगा कार्य को? जब चार newton of an object by twenty, जब चार न्यूटन वस्तु को इतने सेंटीमीटर विस्थापित करता है तभी कहा जाएगा कि कार्य को एक जूल कहा जाएगा यहां से, ठीक है, क्योंकि इतने सेंटीमीटर विस्थापित करता है, चार इंटू और ये मीटर में लिखोगे तो आएगा 0.25, तो यहां से मल्टीप्लाई करोगे तो एक जूल आ जाएगा। एक जूल आएगा कब? जब यहां से चार न्यूटन को 25 सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई करोगे तब। किसी वृत्ताकार, किसी वृत्ताकार पथ पर किसी कार की एक समान गति क्या घटित होती है? जल्दी से मुझे आंसर बताइए क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 76 का आंसर क्या होगा बच्चा? 76 का गति की दिशा में परिवर्तन के कारण वेग में परिवर्तन, बिल्कुल सही आंसर है। अब देखिए यहां से होता क्या है कि मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट है, इसकी गति तो समान रहेगी, क्या रहेगी इसकी गति या जो चाल रहेगी बेटा वो समान रहेगी, लेकिन इसका जो वेग होगा वो बदलता रहेगा या वेग इसका परिवर्तित होता रहेगा। तो वेग इसका परिवर्तित होता रहेगा, आंसर होगा इसका बी वाला आंसर आप लोग लगाएंगे। किसी बंद विद्युत परिपथ में तीन समान प्रतिरोध का एक जो है संयोजित क्रम किए जाते हैं तब परिपथ में कुल प्रतिरोध कितना हो जाएगा? जल्दी से आंसर बताइए क्या होगा। व्यष्टिगत प्रतिरोध का एक तिहाई। कह रहा है यहां से three equal resistors are connected in parallel. अब देखिए मान लीजिए पैरेलल कॉम्बिनेशन क्या होता है, one upon R P equal to ये समान हो गया, मान लीजिए हमने इसको समान ले लिया है ना, तो ये कितना हो गया भाई, यहाँ वन हो गया, यहाँ तीन हो गया, और जब यहाँ से आर पी निकालोगे तो कितना आएगा, एक बटे तीन आएगा, तो कितना हो जाएगा, एक तिहाई हो जाएगा यहाँ से बेटा, ठीक है, आंसर एक तिहाई।
रदरफोर्ड का अल्फा का प्रकीर्णन निम्नलिखित में से किसकी खोज के लिए उत्तरदायी था? जल्दी से आंसर बताइए। 78 का आंसर क्या होगा बेटा कि रदरफोर्ड का जो प्रकीर्णन है वो किसके लिए इंपॉर्टेंट था? 78 एटॉमिक नाभिक, बिल्कुल सही आंसर है। एटॉमिक न्यूक्लियस के बारे में जो है वो था कि भाई रदरफोर्ड जो है वो अल्फा का प्रकीर्णन, कुछ आए जो यहाँ से ऐसे चले गए, कुछ आए जो ऐसे चले गए, कुछ यहाँ पर जो द्रव्यमान था टकरा के अपने पर ही वापिस आ गए, कुछ यहाँ से चेंज हो गए। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर बीच में एक नाभिक या न्यूक्लियस इन्होंने इसको नाम दिया। के एम कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती? देखिए के होता है, एल होता है, एम होता है और एन होता है। फार्मूला होता है इसका टू एन स्क्वायर होता है, ये वन होता है, टू होता है, थ्री होता है और फोर होता है। तीन की बात कर रहा है तो यहाँ से लिखोगे टू और यहाँ लिखोगे थ्री का स्क्वायर, थ्री थ्री जा नाइन, टू जा एटीन, एटीन का मतलब सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रकृति में क्लोरीन जो है थर्टी यू यू और थर्टी सेवन यू द्रव्यमान के समस्थानिक के रूप में क्रमशः तीन अनुपात एक के अनुपात में होता है, तो इसका परमाणु भार थर्टी फाइव पॉइंट फाइव यूनिट होता है या ए एम यू होगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी, तो अस्सी का आंसर क्या लगाएंगे बेटा? यहां से बी वाला इसका करेक्ट आंसर लगाएंगे, ठीक है। अगला लिखा हुआ है कैंसर के उपचार के लिए निम्नलिखित में से किस तत्व के समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? कैंसर के उपचार के लिए आयोडीन, सोडियम, कोबाल्ट या फिर यूरेनियम, किसके लिए प्रयोग किया जाता है बेटा? जल्दी से comment करके आंसर बताइए मुझे। जी इक्यासी का आंसर बताइए। सी आंसर होगा इसका कोबाल्ट। अगला क्वेश्चन, स्टील और लोहे को जंग से बचाने के लिए निम्नलिखित में से किस धातु की पतली परत चढ़ाई जाती है? स्टील और लोहे को जंग से बचाने के लिए किस धातु की पतली परत बनाई जाती है बेटा? किसका होगा? जस्ता, जिंक की पतली परत चढ़ाई जाती है। बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सिनेबार निम्नलिखित में से किसका अयस्क है? सिनेबार बेटा मरकरी का अयस्क है, एचजी का अयस्क है सिनेबार। और याद कर लेना, केमिस्ट्री के फंस सकते हैं आपके NDA एग्जाम में। किसी ऐसे धारावाहिक की ऋजु चालक की परिकल्पना कीजिए जिसमें चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं वामवर्त दिशा में जो है निर्धारित की जाएं। Imagine a current carrying straight conductor with magnet of a line anti clockwise direction, जो इधर घूम रहा हो वो, ठीक है। Then the direction of current is determined by, तो उसकी डायरेक्शन ऑफ करंट जो है वो किसके थ्रू डिटरमाइन करेंगे? उसको डिटरमाइन करेंगे दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम, जो ऊपर दिशा में होगा, ऐसे जो होता है दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम जो होगा उसके अकॉर्डिंग इसको करेंगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, विद्युत धारा उत्पन्न करने के लिए प्रयुक्त उपकरण को क्या कहा जाता है? ऐसा उपकरण जो विद्युत धारा उत्पन्न करता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं बेटा हम लोग जनरेटर। क्या कहते हैं? जनरेटर कहते हैं। इसमें क्या होता है? मैकेनिकल एनर्जी, इसमें क्या होगा? मैकेनिकल एनर्जी चेंज होगा किसमें? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज होगा। ये क्या होगा भाई? Mechanical energy changes into electrical energy. अगले क्वेश्चन पे आते हैं जी, फटाफट। आकाश कुमार, मिलिंद श्रीवास्तव, सचिन यादव पूरा लेक्चर देख रहे हैं, बाकी और सब जो है तफरी कर रहे हैं, है ना। निकट दृष्टि दोष मनुष्य में वह दोष है जिसमें 86 का आंसर बताइए क्या होगा। निकट दृष्टि दोष में क्या होता है? निकट वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना से पहले ही फोकस पर ही बन जाता है। ये मान लीजिए यहाँ रेटिना, तो ये फोकस जो है रेटिना से पहले ही बन जाएगा यहाँ पर, और दूर दृष्टि दोष में रेटिना के बाद बनता है, ठीक है। तो सी आंसर यहाँ से लगाएंगे। अगला लिखा हुआ टिंडल प्रभाव किसकी परिघटना है? Tyndall effect is a phenomena of, तो टिंडल इफेक्ट किसकी परिकल्पना है? क्वेश्चन नंबर 87 का आंसर बताइए। टिंडल प्रभाव जो है वो कोलाइडीकरणों द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन, मतलब scattering of light by the collider particle. तो यहां से जो ये होता है स्कैटरिंग लाइट कोलाइडर पार्टिकल का, इसके द्वारा होता है। आंसर यहां से लगाएंगे, ए आंसर होगा बेटा यहां से, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है तारों का टिमटिमाना मुख्यतः किसके कारण होता है? वायुमंडलीय रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन, वायुमंडलीय परावर्तन, पोलराइजेशन, डिस्पर्जन। तो भैया देखिए अपवर्तन क्या होता है? अपवर्तन होता है कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, तो विचलित हो जाएगी जब क्या होगा? रिफ्रैक्शन, वायुमंडलीय रिफ्रैक्शन के कारण जो है वो ट्विंकलिंग ऑफ स्टार या तारों का टिमटिमाना होता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है मानव आंख में कॉर्निया है, क्या है कॉर्निया? एक क्वेश्चन नंबर 89 का आंसर बताइए क्या होगा। कॉर्निया क्या है? कॉर्निया प्रोटीन और कोशिकाओं से बना होता है। क्या है ये? प्रोटीन और कोशिकाओं से बना होता है। डी आंसर यहां से लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर 90, 25 सेंटीमीटर की जो होता है वो लेंस की शक्ति कितनी होगी? अब देखिए यहाँ सेंटीमीटर दिया हुआ है तो पावर ऑफ लेंस अगर आप निकालोगे तो वन अपॉन एफ होता है ये मीटर में। अगर इसको पावर ऑफ लेंस को आपको सेंटीमीटर में लिखोगे तो हंड्रेड अपॉन जो एफ होगा ये सेंटीमीटर में हो जाएगा। तो यहाँ से हंड्रेड हो गया और यहाँ कितना दिया? 25 सेंटीमीटर दिया, तो कितना आ जाएगा? चार डायोप्टर आ जाएगा आपका। यहाँ से आंसर सी वाला इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं बेटा।
अगला कह रहा है घरेलू पशुओं जैसे मवेशी, भैंस, बकरी, भेड़, आमाशय में कुल कच्छों की संख्या कितनी होती है? मतलब इनका जो स्टमक होता है वो कितने चैम्बर्ड होता है? इनका जो स्टमक होता है वो कितने चैम्बर्ड होता है भैया? चार चैम्बर्ड होता है, दो चैम्बर्ड होता है, एक चैम्बर्ड होता है, कितने चैम्बर्ड होता है? तो इनका बेटा ये चार चैम्बर्ड होता है। कितना होता है भाई? चार चैम्बर्ड होता है यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, आंत्र जीवाणु निम्नलिखित में से किसका मुख्य स्रोत है? जो यहाँ लिखा हुआ है intestine bacterial are the source of which one of the following vitamin, किस विटामिन का प्रमुख स्रोत होता है? 92 का आंसर बताइए क्या होगा भाई? 92 का सी विटामिन बी ट्वेल्व का स्रोत होता है। किसका होता है बच्चा? विटामिन बी ट्वेल्व का ये स्रोत होता है। अगला लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से फसलों में कौन सा महिला यौन लक्षणों के विकास के लिए जो हार्मोन्स है वो उत्तरदायी होता है? किसके लिए उत्तरदायी होता है भाई? 93 का आंसर बताइए बी, एस्ट्रोजन होता है। यहां से क्या होता है बेटा? एस्ट्रोजन होता है जो कि जिम्मेदार होता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है किसी वस्तु की दूरी u प्रतिबिंब v और दर्पण की फोकस दूरी f हो तो गोलाकार दर्पण को सूत्र समतल के लिए लागू किया जा सकता है जब कब होगा? One upon F equal to one upon U plus one upon V होता है तो होता है तो किसके लिए लागू होगा? फोकल लंबाई जिसकी अनंत होती है उसके लिए ये लागू होगा, बाकी और किसी के लिए नहीं लागू होगा, शून्य के लिए तो बिल्कुल भी नहीं लागू होगा। अगला लिखा नाभिकीय विखंडन कहाँ गया? नाभिकीय ऊर्जा किससे प्राप्त की जाती है? क्वेश्चन नंबर 95 का आंसर बताइए, नाभिकीय ऊर्जा किससे प्राप्त की जाती है? नाभिकीय विखंडन और इसके व्यंजक को आइंस्टीन द्वारा प्रस्तावित किया गया था। ठीक है, नाभिकीय विखंडन रदरफोर्ड द्वारा नाभिकीय विखंडन प्रस्तावित किया गया था। ए आंसर लगाएंगे यहां से, क्या लगाएंगे? 95 का ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। चलिए आगे बढ़िए बेटा, क्या होगा? अनुरणन निम्नलिखित में से किससे परिघटना, जिसको रिवर्बरेशन कहते हैं, रिवर्बरेशन किसका घटना होता है? 96, 96 का भी आंसर ए लगाओगे। ध्वनि का जो मल्टीपल रिफ्रैक्शन होता है उसको क्या कहते हैं भैया? ध्वनि का बहुपरिवर्तन कहते हैं या अपवर्तन कहते हैं उसको। ठीक है, अगला कह रहा ध्वनि तरंगों के संचरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो ध्वनि तरंगों के संचरण के लिए कौन सा सत्य है भैया इसमें कि ध्वनि निर्वात में संचरण नहीं कर सकती या एक हवा में अनुदैर्ध्य तरंग है। भैया जो साउंड वेव होती है they can't travel in vacuum, और वैक्यूम में बिल्कुल नहीं चल सकती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, एक टेनिस गेंद को ऊर्ध्वाधर दिशा में फेंका जाता है, गेंद की अधिकतम ऊंचाई 20 मीटर तक पहुंचती है, तो गेंद लगभग कितने ऊर्ध्वाधर वेग से फेंका गया होगा? 98 का आंसर बताइए क्या होगा भाई।
कह रहा है 20 मीटर की ऊंचाई तक फेंका गया है, तो भैया इसका जो आंसर होगा 98 का क्या होगा, 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से फेंका गया होगा, तभी जाके जहां पर ग्रेविटी मैक्सिमम होगी वहां से ये किया जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि किसी 2000 द्रव्यमान की वस्तु में इतने जूल गतिज ऊर्जा है तो वस्तु की चाल कितने से गति कर रहा है। एन ऑब्जेक्ट ऑफ मास इतना पजेस इतने joule kinetic energy, what is the speed. तो आपको पता है यहां से कि काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला क्या होता है, ये होता है बेटा हाफ एम वी स्क्वायर होता है। ठीक है, तो काइनेटिक एनर्जी यहां से आपको एनर्जी दिया हुआ हंड्रेड जूल, तो यहां से लिखोगे हंड्रेड जूल, यहां लिखोगे एम, हाफ एम की आपकी वैल्यू कितना दिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है ये आपको 2000 ग्राम दिया हुआ है, और यहाँ से लिखोगे वी स्क्वायर, लिखोगे कि नहीं लिखोगे यहाँ से, तो ये आएगा यहाँ से देखो दो जीरो दो जीरो यहाँ कट गया, ये कट गया यहाँ से दस, तो कितना आ गया, जल्दी से आंसर बताइए भैया कितना आंसर आया 99 का, इसका आ गया 10 मीटर पर सेकंड। क्या आ गया भाई, 10 मीटर पर सेकंड यहाँ से आंसर आ गया भैया इसका जी 99 का A. Pablo Escobar sir I have sweaty palms should I prefer for NDA. देखिए अगर आपके स्वेट आ रहा है, आपको अगर पसीना आ रहा है तो उसका इलाज होता है बेटा, ठीक है, उसका इलाज होता है, उसका मेडिसिन से आप दवाई करोगे अगर उसका, तो जो स्वीटी होगा वो उसका इलाज हो जाता है। ठीक है, अगला देखिए क्या कह रहा है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, NDA में जा सकते हो। निम्नलिखित में से कौन सा आयन के साथ एफ के साथ इलेक्ट्रॉनिक नहीं होता है? सबसे one of the easiest question इस बार जो एग्जाम में पूछा गया था, नाइट्रोजन। क्या होगा इसका आंसर? एन माइनस होगा। यहाँ पे एन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं यहाँ से? दो और पांच, सात इलेक्ट्रॉन होते, तीन इसके आउटर में होते हैं, तीन आउटर में होते तो यहां से कितना बचेगा? एन माइनस में वन बनेगा, जो कि क्या होगा, निम्नलिखित में कौन सा आयन एफ के साथ सम इलेक्ट्रॉनिक नहीं है? तो ये नहीं सम इलेक्ट्रॉनिक, बाकी सब है, क्योंकि Na प्लस की अगर बात करोगे तो Na प्लस होता है टू एट होगा यहां से, दस हो जाएगा यहां से, OE होगा यहां से तो टू एट होता है, दो इसमें भी कम हो जाएगा। ठीक है, तो हंड्रेड का आंसर यहां से क्या लगाओगे भैया? डी वाला आंसर लगाओगे आप लोग, हंड्रेड का D is the correct answer. चलिए बताइए कितने सही हुए आप लोगों के, सौ में से कितने क्वेश्चन सही हो गए भाई?
बताइए जल्दी से भाई कितने क्वेश्चन। जी सचिन यादव, जय हिंद सर, जय Bharat, perfect right all questions, ठीक है। नियॉन दस, सचिन यादव हंड्रेड बाई हंड्रेड, हाँ ठीक है, हंड्रेड बाई हंड्रेड एग्जाम में लेके आओगे अब तो पता लगेगा एग्जाम में हंड्रेड है ना। परसों पेपर है, मेहनत करी करते रहिए, सभी को ऑल द बेस्ट और मिलते हैं कल की क्लास में बहुत सारे नए क्वेश्चंस के साथ। आखिरी जो आपका पड़ाव है, एक अंतिम पड़ाव है एग्जामिनेशन का, उसको बेहतर तरीके से रिवाइज जरूर करिए अपने घर में, आप मेहनत करिए अच्छे से, सिलेक्शन हो जाएगा। जय हिंद बच्चों।